तो गाइस मेरे हाथ में निम्बू और सिग्रेट देखकर आप ये मत अंदाचा लगाना कि मैं भोतों से बात करने वाला हूँ आप लोगों ने देखा हो गए एक बार एक वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें सिग्रेट को निम्बू से काट कर दिखाया गया था एक बार तो मुझे भी नहीं लगा कि ये सही होगा लेकिन कही सारी वीडियो देखने के बाद हमने सोचा क्या पता सच हो सकता है तो हमने सोचा कि फिर ये आपके साथ क्यों ना ट्राई किया जाए तो फिर हम आपके साथ देखने वाले हैं ये कितना सही है कितना गलत है तो फिर हम फटाफट बीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसकी सच्चाई का पता लगाते हैं तो गाई यार ये मेरे पास सिग्रेट और निम्बू है तो फिर इस बीडियो की सच्चाई का हम जल्दी से पता लगाते हैं देखते हैं क्या सही है और क्या गलत है तो सबसे पहले फिर हम माचिस ले लेते हैं और सिग्रेट को हमें उल्टी तरफ जलाना है तो हमने सिग्रेट को उल्टी तरफ जला लिया है आप देख सकते हैं हमने सिग्रेट को उल्टी तरफ जला लिया है फिर हम इसको बुझा देते हैं तो गाईज हमने इसको बुझा दिया आप देख सकते हैं यह सिगरेट को हमने उल्टी तरब बुझा दिया है और अब हम इसको पीछे से निम्बू काट कर देखने वाले हैं क्या कटता है कि नहीं कटता है कि वीडियो की कितनी सच्चाई है हम आपको पूरा दिखाने वाले ह तो गाइज आप देख सकते हैं आपके सामने इसको काटने वाले हैं सिग्रेट से निम्बू देखते हैं कटता है कि नहीं कटता जा रहा है जो उसका पीछे का साइड है उसे हम काटने की क्वसिस कर रहे हैं यह देख सकते हैं इसको इतना काट दिया है और आपको यह भी बता दे रहे हैं कि इसमें थोड़ा नुकीला टाइप का होता है सिगरेट के पीछे के साइड आप इसको ट्राय जरूब करना है इसमें आप देख सकते हैं ठोड़ा सा नुकीला टाइब और सिगरेट हमारी टूट चूकी है तो फिर को हाथ से फार बादा नहीं है गएधि इसको आपको हाथ से फार कर दिखाने वाले हैं आप देख सकते हैं यह भट गया हम आपको बता देते हैं कि सिग्रेट के पीछे नुकीला टाइप का होता है आप एक बार जरूर ट्राइ करना जलाने के बाद यह बिल्कुल तीखा हो जाता है तो जैसे कि देख सकते हैं आप पूरी तरह से निम्बू को तो नहीं काट प त Bijक पर नहीं होता है जिसमें हम रोटी लपेटते हैं कि उसी के उसी को लगा कर नीचे बना हुआ होता है जिसमें थोड़ कागज कागज का दीते और जब मुसको जलाने के बाद ज्युकल गया और वहाइल पेपर बचा रहा जिसने नीबो को बड़े आसानी से काड़ दि बाई बाई टाटा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक कर देना बाई बाई